हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail मंजिल तक सफर में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे और आप सभी की केवीएस की तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मेरे भाई चल रही होगी। तो दोस्तों काफ़ी बच्चों की क्वेरी थी कि सर केवीएस का एग्जाम कब तक हो सकता है, हमें एक आइडिया लग जाएगा कि केवीएस का एग्जाम इस दिन तक हो सकता है, तो सर हमारी सामने एक टारगेट होगा और हम इस टारगेट के हिसाब से ही अपनी केवीएस की तैयारी को करेंगे। तो आज उसी के ऊपर ये दोस्तों वीडियो होने वाली है और आपको एक मैं टेंटेटिव डेट बता सकता हूं कि इस मंथ तक आपका एग्जाम हो सकता है केवीएस का, और उससे 10 से 15 दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आपका एग्जाम उसी लमसम साथ ही आपका होगा, ठीक है। तो दोस्तों जो भी चैनल पर हमारे नए हैं दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए आप और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। आप सभी को पता है केवीएस के लिए दोस्तों बहुत ज़्यादा मेहनत करता है हमारा ये पूरा परिवार और आप सभी लोग बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं केवीएस के लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सबसे पहले मैंने लिखा है सर कि आपका एग्जाम कब तक होगा केवीएस का, ठीक है। तो एग्जाम होने के जो बहुत ज़्यादा चांसेस बन रहे हैं आपका एग्जाम होने का केवीएस का, वो बन रहा है साथ ही आपका अप्रैल में, ठीक है। अप्रैल में साथ ही आपका ये एग्जाम होने के बहुत ज्यादा चांसेस बन रहे हैं, ठीक है। अप्रैल कब बन रहे हैं साथ ही आपके अप्रैल, और हो सकता है साथ ही ये मार्च में आपके स्टार्ट हो, ठीक है। मार्च के लास्ट वीक में साथ ही ये आपके स्टार्ट हो सकते हैं और आपके अप्रैल तक साथ ही ये जा सकते हैं। मतलब एग्जाम जो होने के चांसेस बन रहे हैं केवीएस के, वो मार्च और अप्रैल में साथ ही होने के चांसेस बन रहे हैं बहुत ज्यादा आपके एग्जाम के, क्लियर है। और ये मैंने दोस्तों उन बच्चों की कमेंट लिखी है जो मैंने ज्यादातर देखी है हर एक वीडियो में अपने केवीएस की, तो वही कमेंट मैंने लिखी है। नाम नहीं बताऊंगा मैं किस किस की कमेंट है, लेकिन मोस्टली बच्चों की ये कमेंट है कि सर कितना दिन है अभी हमारे पास तैयारी के लिए, क्या सर हमारा अभी भी सिलेक्शन हो सकता है केवीएस में, सर हमें तैयारी कैसे करनी है, सर हमें हिंदी कैसे करनी है, सर हमें सीडीपी कैसे करनी है, सर हमें मैथ कैसे करनी है, sir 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 sir, ठीक है। तो मतलब जितने <laughs> बच्चों के क्वेश्चन थे साथी मैंने वो सभी लिखे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो एक बार चाहूंगा साथी आप सभी लोग एक बार जबरदस्त तरीके से क्लास को क्या कर देंगे, लाइक कर देंगे और वीडियो को शेयर एक बार जरूर कर दीजिए, क्योंकि इतनी मेहनत सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए मेरे भाई मैं करता हूं, और जब मैं आपको इतना सपोर्ट करता हूं तो आपसे भी मुझे सपोर्ट की उम्मीद रहती है, ठीक है। तो मार्च और अप्रैल में साथ ही इसके एग्जाम होने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं केवीएस के, ठीक है। तो लगभग अगर मैं आपसे कहूं कितना टाइम है, तो लगभग आपके पास नब्बे दिन का समय है, ठीक है। नब्बे दिन का लगभग आपके पास टाइम है और नब्बे दिन आपके लिए बहुत हैं। अगर आप रोज पर डे साथी अगर आप छह से सात आठ घंटे पढ़ते हैं, ठीक है, कितना घंटा पढ़ना पड़ेगा भाई, लगभग आप छह से आठ घंटा आपको पढ़ना पड़ेगा मेरे भाई, छह से आठ घंटा, ठीक है, छह से आठ घंटा मेरे भाई आपको पढ़ना पड़ेगा केवीएस एग्जाम को निकालने के लिए। और इतना तो मेरे भाई आपको करना ही पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। उसी के बाद लगभग साथ ही आपकी पचास से लेकर साठ हजार रुपए तक की सैलरी आपके अकाउंट में मेरे भाई आया करेगी। ऐसे ही कोई भी चीज नहीं आ जाती है हमारे पास, ऐसे ही हमें हर चीज का आनंद नहीं मिल जाता है भाई, मेहनत करना पड़ती है हर एक चीज के लिए, ठीक है। आप जब मेहनत करेंगे तभी आपका केवीएस क्लियर होगा, और जब केवीएस क्लियर होगा तभी आपके अकाउंट में पैसा आएगा, और जब आपके अकाउंट में पैसा आएगा, जब आप फिट होंगे, हिट होंगे, तभी आपकी शादी होगी, तभी आपकी शादी होगी, तभी आपके बच्चे होंगे, और जब आपके बच्चे होंगे मेरे भाई तभी आप उन्हें पढ़ा पाओगे, इतनी ज्यादा फीस कहाँ से लाओगे वरना, ठीक है मेरे भाई। चलिए बात समझ गए होंगे। तो आपकी बात क्या कही मैंने, 50 से 60 हजार रुपए सैलरी आपको मिलेगी मेरे भाई, ठीक है। 90 दिन आपके पास पर्याप्त है, कोई दिक्कत की मेरे भाई बात नहीं है। तैयारी कैसे करनी है इस पे लगभग साथी मैंने आपको कितनी वीडियो दी है, 7 से 8 मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड करवाई है कि तैयारी कैसे करनी है। लगभग 6 से 7 वीडियो आपको मैंने बताई है, 8 वीडियो साथी मैंने आपके लिए डाली है अपने इसी प्लेलिस्ट में। तो आप चैनल पर जाकर एक प्लेलिस्ट पूरी देखिए साथी, एक एक वीडियो आपकी काम की होने वाली है केवीएस से रिलेटेड, ठीक है। उसमें मैंने बेस्ट बुक कौन सी रहने वाली है केवीएस के लिए, कौन सी एनसीईआरटी हमें पढ़ना है केवीएस के लिए, मैथ कैसे पढ़नी है, मैथ का सिलेबस क्या, हिंदी का सिलेबस क्या है, सीडीपी का सिलेबस क्या है, सब कुछ आपके लिए डिटेल बताई है। और डॉक्यूमेंट कौन कौन से आपके लगेंगे, कौन कौन से दस्तावेज आपके लगेंगे, वो भी मैंने आपको बताया है। तो हर एक चीज दोस्तों आपको अवेलेबल मिल जाएगी, ठीक है। कितना घंटा पढ़ना है, 6 से 8 घंटा तो पढ़ना पड़ेगा मेरे भाई, ठीक है। क्या मेरा भी सिलेक्शन हो सकता है सर? बहुत से बच्चों ने पूछा आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हो सकता, आप मुझे बता दीजिए आप में कमी क्या है, क्यों आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता, आप में कमी क्या है मेरे भाई, ठीक है। आप क्या रात में जागते हैं, ठीक है, दिन में सोते हैं, या खाना नहीं खाते आप लोग, पानी नहीं पीते आप लोग, पढ़ते नहीं आप लोग, ये कारण हो सकता है लास्ट वाला, ठीक है, पढ़ते नहीं आप लोग। और जब आप पढ़ेंगे नहीं ना तभी आपके दिल में यह ख्याल आएगा कि सर मेरा सिलेक्शन नहीं हो सकता। आप मेरी बात माने, आप रोज 6 से 7 घंटे पढ़ेंगे ना, आप जब 21 दिन 22 दिन तक जब आप ऐसे कंटिन्यू पढ़ेंगे तब आपके दिल में दोस्तों यही ख्याल आएगा कि मेरा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। ये दोस्तों आपके अंदर एनर्जी आ जाएगी, ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाएगा। अगर आपने 10 से 12 20 दिन से दोस्तों लगातार पढ़ाई की 6 से 7 घंटे, तो आप कहेंगे कि मेरा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। आपके दिल में ये ख्याल तो आ ही नहीं सकता कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। तो इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है। हर एक दिन अपने लिए एक छोटा छोटा गोल अपने लिए बनाएं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने मैथ उठाई, ठीक है, मैथ में मान लीजिए आपने पढ़ा टाइम एंड वर्क, ठीक है, तो टाइम एंड वर्क आपने पढ़ा तो आप ये सोच के मत पढ़ें कि आज ही मैं पूरा टाइम एंड वर्क कंप्लीट कर दूंगा। आप ये सोच के पढ़ें कि टाइम एंड एंड वर्क के जो भी टाइप हैं, जैसे ए और बी एक काम को इतने दिन में करता है, फिर एक टाइप आता है A plus B plus C इतने काम को इतने दिन में करता है, फिर एक आता है ए ने काम करा, बी ने काम करा, बी कुछ दिन बाद काम को छोड़कर घर चला गया, भैया उसकी बीबी ने उसे बुला लिया, ठीक है, वो घर चला गया, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो फिर आता है, फिर काम करता है, तो अकेला ए कितने दिन में काम करेगा। तो आप ऐसे टारगेट बनाएंगे कि सर आज मैं पहला दिन है मेरा मैथ का आज, ठीक है, आप क्या करेंगे, टारगेट बनाएंगे आज मेरा सर पहला दिन है मैथ में और मैं आप टाइप 2 करूंगा, ठीक है, टाइप 1 और टाइप 2 आज मैं कंप्लीट कर कर उठूंगा, ठीक है। फिर जब दूसरे दिन बैठेंगे तब आप टारगेट बनाएंगे टाइप 3 और टाइप 4 मैं कंप्लीट करूंगा, ठीक है। और इन दोनों का फिर क्या करूंगा, उसी दिन दूसरे दिन क्या करूंगा, इनका रिवीजन करूंगा, ठीक है, इनका रिवीजन करूंगा, इन पे क्वेश्चन लगाऊंगा। तो आप क्या करेंगे भाई, डेली का ठीक है, आप डेली का एक टारगेट फिक्स करेंगे, ठीक है, डेली का एक मेरे भाई टारगेट फिक्स करेंगे और इस पूरे दिन को, ठीक है, जो भी साथी आपका पूरा दिन होगा, ठीक है, इस पूरे दिन को इस टारगेट को अचीव करने में मेरे भाई लगा देंगे, ठीक है। इस पूरे दिन को मेरे भाई जो भी आपका टारगेट है इस पूरे दिन में इस टारगेट को अचीव करने में लगा देंगे। आप देखेंगे अपने आप को 10 से 12 15 दिन बाद, 10 से 12 15 दिन बाद आप देखेंगे कि आपके अंदर चेंजेस कितने हैं, ठीक है। आपको बैठना पसंद हो जाएगा, आप पढ़ने में इंटरेस्ट लेने लगेंगे, आप कुर्सी पर बैठने की आदत हो जाएगी आपकी पढ़ने के लिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपकी तभी होंगी जब आप 10 से 15 दिन लगातार मेहनत करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपकी जो आदत डेवलप होगी, उसके बाद जो आपका कॉन्फिडेंस होगा वो कॉन्फिडेंस उस लेवल का होगा मेरे भाई कि मैं भी नहीं बता सकता आपके अंदर कैसा महसूस करेंगे आप। आप अपने आप को एवेंजर फील करेंगे मेरे भाई, हंसी नहीं कह रहा हूँ, जबरदस्त तरीका बता रहा हूँ। जब हम पढ़ाई करते थे मेरे भाई तो हम भी ऐसी करते थे, हमने 10 दिन तक हमने मान लिया 4-4 घंटे पढ़ाई की, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमने क्या किया, 15 दिन तक फिर 5 घंटे कर दिया, ठीक है। फिर 20 दिन बाद हमने 6 घंटे कर दी, ठीक है। तो हमने हल्के हल्के एक एक दिन का क्या कहना टारगेट बनाया। अच्छा, बीटेक में हमने क्या किया, बीटेक में भी हम यही करते थे भाई, हम क्या करते थे, हमने पहले दिन 2 घंटे पढ़ाई की, ठीक है, कोई बात नहीं, कम करी, तीसरे दिन 3 घंटे, फिर 1 घंटा बढ़ाया 4 घंटे, हम ऐसे कहाँ तक पहुंच गए, ऐसे हम लोग पहुंच गए 18 घंटे तक। 18 घंटे तक हम क्या करते थे भाई, एग्जाम से, ठीक है, हमारा एग्जाम होता था सुबह को 10 बजे, ठीक है, सुबह को 10 बजे एग्जाम होता था। तो हमने क्या किया, मान लीजिए मंडे को एग्जाम है और संडे को हम लोग बैठे, ठीक है, संडे को हम लोग बैठते थे सुबह 10 बजे, वही नाश्ता वास्ता करके सुबह में, ठीक है, सुबह में 10 बजे बैठते थे। उसके बाद सिर्फ खाना खाने दोपहर में जाते थे, रात में खाना खाने जाते थे और 30 मिनट ले लेते थे वही चाय वाय के लिए, इधर उधर कैंटीन में घूमने के लिए, ठीक है। उसके बाद जब हम रात में बैठते थे ना मेरा भाई 9 बजे से, फिर हम एग्जाम दे के आके सुबह 10 बजे और 12 बजे तक एग्जाम देने के बाद आकर भाई फिर हम सोते थे अपने रूम पे। ये हमारा रूटीन था बीटेक में, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ नहीं हो जाता। आजकल लोग कह देते हैं कि इंजीनियर क्या, इंजीनियर की डिग्री ऐसे ही मिल जाती है। मेरे भाई करो तो इंजीनियरिंग अच्छे कॉलेज से करो, तो कहने में बहुत अंतर है मेरे भाई, करके देखो इंजीनियरिंग, ऐसी बैक लगेंगी, बैक लगते ही घर आ जाओगे मेरे भाई, ठीक है। वतन वालों वतन ना बेच देना भैया, ऐसे ऐसी बैक लगेंगी ना इसमें कि मुंह पे मुंह की खा के आ जाओगे। कहने में बहुत अंतर होता है मेरे भाई। तो आपको पढ़ाई बहुत जबरदस्त करनी है, आपको टारगेट बनाना है मेरे भाई। और केवीएस में सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता, जैसा मैं कह रहा हूं बस वैसा कर दो आप। एग्जाम आपका कब होगा बता दिया, मार्च अप्रैल, कितना दिन से ऐसे 90 दिन आप मान के चलेंगे, दिन आपके बढ़े तो ठीक है, नहीं बढ़े तो 90 दिन का टारगेट आप लेके चलेंगे, 90 दिन की स्ट्रेटेजी लेकर चलेंगे। तैयारी कैसे करनी है वीडियो देखिएगा आप। 7 से 8 कितना घंटे पढ़ना है, 6 से 8 घंटे आपको पढ़ना है। अभी नहीं पढ़ पा रहे हैं तो 4 घंटे पढ़िए, फिर 6 घंटे की आदत बनाइए, फिर 8 घंटे की आदत बनाना, लेकिन बनाना है आपको, ठीक है। क्या मेरा भी सिलेक्शन होगा? बिल्कुल होगा सर, आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता अगर आपने तैयारी करना स्टार्ट कर दी मेहनत से, सच्चे दिल से, सच्ची लगन से केवीएस के लिए, तो सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता। बहुत ही जबरदस्त आपका सिलेक्शन होगा।
आप दोस्तों ये सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आपको बस मानना पड़ेगा कि मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ, ये सब कुछ पॉसिबल होगा आपके टाइम से, ठीक है। 10 से 15 दिन आपको मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है, एक टारगेट बनाकर, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ मोटिवेशन जरूर मिला होगा आप सभी को। और अगर मोटिवेशन मिला हो, आग लगी हो दिल में मेरे भाई, तो चैनल में भी आग लगा देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे भाई। ऐसा नहीं मोमबत्ती लगा दो मेरे भाई चैनल में, ठीक है, मोबाइल जल जाएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन जरूर दबा देना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर वीडियो जरूर कर देना, ठीक है। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।